Hello everyone, welcome to study chakra. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Drops एंड bubbles के बारे में और शुरुआत करते हैं ड्रॉप से। तो यहाँ पे हम एक एक्सप्रेशन डिराइव करेंगे for excess pressure inside a drop. अब देखो, ये जो डेरिवेशन है इसको, या जो हमारा लास्ट में एक्सप्रेशन आएगा उसको हम Laplace law of spherical membrane भी बोलते हैं। तो क्या है चीज़ और क्या एक्सप्रेशन हमको लास्ट में मिलता है ये थोड़ा देखते हैं। फिलहाल यहाँ पे हम लोगों ने एक ड्रॉप कंसिडर किया है। देखो, आपको ड्रॉप और बबल में डिफरेंस पता होगा, राइट? ड्रॉप जो होता है वो एक्चुअली पूरा लिक्विड से भरा हुआ होता है, अंदर पूरा लिक्विड होता है इसके, और सिर्फ बाहर का जो सरफेस है, फ्री सरफेस, ये एयर के कांटेक्ट में होता है। लेकिन बबल के केस में ऐसा नहीं होता है। बबल के केस में आपका दो फ्री सरफेस होता है, मतलब एयर अंदर भी होता है और एयर बाहर भी होता है, ठीक है। तो इसका अंदर का भी एक सरफेस है जो एयर के कांटेक्ट में, तो इसको भी हम फ्री सरफेस बोलेंगे। और बाहर का तो एयर के कांटेक्ट में है ही, तो ये भी एक फ्री सरफेस होगा। तो ये आपका बबल होता है। और एक कैविटी भी होता है। कैविटी कब होता है? जब आपका मान लो एक लिक्विड पूरा भरा हुआ है, और जब लिक्विड भरा हुआ हो तो उसमें देखो एक बबल जो है वो अटक जाता है। अब एक्चुअली होता है क्या, इसको हम बबल भी बोलते हैं, लेकिन फिलहाल हम यहाँ पे इसको जो वर्ड यूज़ करेंगे वो कैविटी होगा, क्योंकि पूरे लिक्विड में एक छोटा सा पार्ट है जहाँ पे लिक्विड नहीं है। अब कैविटी के केस में इसको बबल में इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि फिर कंफ्यूजन हो जाएगा। याद रखना, बबल में दो फ्री सरफेस होता है, एक बाहर होता है एक अंदर होता है। लेकिन यहाँ पे आप देखो कि एक ही फ्री सरफेस है, क्योंकि आपका जो बाहर का सरफेस है वो एक्चुअली लिक्विड का ही पार्ट है, तो सिर्फ अंदर का एक हिस्सा है जो फ्री है और एयर के कांटेक्ट में है, इसके बाहर का हिस्सा एयर के कांटेक्ट में नहीं है। तो यहाँ पे भी सिर्फ एक ही फ्री सरफेस है, यहाँ पे दो फ्री सरफेस है और यहाँ पे एक ही फ्री सरफेस है, समझे? तो ड्रॉप, बबल और कैविटी। फिलहाल हम बात कर रहे हैं ड्रॉप की। तो यहाँ पे मैंने एक ड्रॉप बना रखा है, उस ड्रॉप का रेडियस जो है वो स्मॉल are आपको दिखाई दे रहा है, और ड्रॉप के अंदर का जो प्रेशर है PI है, बाहर का प्रेशर PO है, और यहाँ पे अंदर का जो प्रेशर होगा वो बाहर के प्रेशर के कंपैरिजन में ज़्यादा होगा। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि आपका सरफेस जो है, जो कॉन्केव साइड होता है वहाँ का प्रेशर हमेशा ज़्यादा होता है, कॉन्वेक्स का कम होता है। तो अगर आप ड्रॉप को देखोगे तो ड्रॉप का अंदर से देखोगे तो अंदर वाला हिस्सा इसका कॉन्केव है, और बाहर से देखोगे तो बाहर वाला हिस्सा इसका कॉन्वेक्स है। प्रेशर हमेशा कॉन्केव साइड का ज़्यादा होगा, इसलिए ड्रॉप के अंदर का या इवन कैविटी या फिर आप बबल ले लो, इन सब के अंदर का प्रेशर ज़्यादा होता है क्योंकि अंदर का साइड कॉन्केव होता है। समझ गए? So PI will be greater than PO for sure.
चलो अब इसका रेडियस रेडियस यहाँ पे r है और मान लेते हैं कि इसका रेडियस जो है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। ये इंक्रीमेंट इतना कम है कि आप इसको ना के बराबर मान सकते हो, बहुत ही छोटा सा रेडियस इसका इंक्रीज हो जाता है। R से ये जो इंक्रीमेंट है, ये इंक्रीमेंट होगा आपका डेल्टा r, मतलब डेल्टा r से इसका रेडियस इंक्रीज हो जाता है। अब देखो अगर इसका रेडियस इंक्रीज हो रहा है तो जाहिर सी बात है कि इसका सरफेस एरिया भी इंक्रीज हो जाएगा, और सरफेस एरिया इंक्रीज करने के लिए हमको इसको एनर्जी देनी पड़ेगी। We have to do the work. आप जब तक वर्क नहीं करोगे तब तक एरिया इंक्रीज नहीं होगा। तो हमने वर्क किया और वर्क कर कर यहाँ पे इसका एरिया इंक्रीज हुआ। तो ये जो वर्क है वो एक्चुअली इस एक्सेस प्रेशर ने किया है। एक्सेस प्रेशर का मतलब अंदर कितना एक्स्ट्रा प्रेशर है। अब देखो अंदर का प्रेशर मान लो PI है, बाहर का प्रेशर जो है वो PO है, PI और PO है। अब हमको पता है कि अंदर का प्रेशर ज़्यादा है, बाहर का प्रेशर कम है, तो जो एक्स्ट्रा प्रेशर होगा वही आपका एक्सेस प्रेशर होगा। तो यहाँ पे जो एक्सेस प्रेशर है वो होगा PI minus PO, दोनों का डिफरेंस, ठीक है। तो ये एक्स्ट्रा प्रेशर एक्सेस प्रेशर है अंदर की ओर लिक्विड के ड्रॉप का, इसी का एक्सप्रेशन हमको ढूंढना है। और ये प्रेशर की वजह से क्या हो रहा है, ये एक्चुअली इस पर वर्क डन हो रहा है और वर्क डन की वजह से थोड़ा सा एक्सपैंड हो जा रहा है। मान लो ये डेल्टा आर डिस्टेंस से एक्सपैंड होता है जो कि एकदम कम है और ना के बराबर एक्सप्रेशन है, ध्यान रखना, सॉरी एक्सपेंशन है। Delta R is very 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 small, एकदम ना के बराबर, एकदम थोड़ा सा एक्सपैंड हुआ है और इसका सरफेस एरिया इंक्रीज हो गया है। सरफेस एरिया इंक्रीज हुआ है तो सरफेस एनर्जी भी इंक्रीज होगा, और वो सरफेस एनर्जी कितना इंक्रीज हुआ है ये अगर आपको कैलकुलेट करना है तो आप सिंपली क्या करो कि कितना वर्क डन एक्सेस प्रेशर द्वारा किया गया, बस वो आप कैलकुलेट कर लो। तो वर्क डन कैलकुलेट करते हैं इस एक्सेस प्रेशर द्वारा कितना किया गया है। तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या है, work done by excess pressure या वर्क डन फॉर एक्सपेंशन। तो हम यहाँ पे पहले वर्क डन निकालेंगे। वर्क डन का फॉर्मूला क्या है, force multiplied by displacement in the direction of force, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब देखो प्रेशर का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया, तो फोर्स का फॉर्मूला हम लिख सकते हैं प्रेशर इंटू एरिया, राइट। तो फोर्स की जगह पे मैं लिख सकता हूं प्रेशर मल्टीप्लाइड बाय एरिया, ये फोर्स आ गया, और डिस्प्लेसमेंट तो था ही यहाँ पे, तो ये आपका आ जाएगा डिस्प्लेसमेंट। ओके, now see ये वर्क डन कौन कर रहा है? एक्सेस प्रेशर कर रहा है। जो एक्स्ट्रा प्रेशर है वो यहाँ पे वर्क करके इसको एक्सपैंड कर रहा है, तो प्रेशर के जगह पे जो प्रेशर इसको एक्सपैंड कर रहा है वही लिखेंगे हम लोग, that is your excess pressure PI minus PO। अब ये किस एरिया पे लग रहा है? ये अंदर के एरिया पे लग रहा है, तो ये एरिया स्फीयर का है ना, तो ये आपका 4 पाई are square हो जाएगा एरिया, एरिया आ गया। और इसका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है? डेल्टा आर से, तो ये आपका डेल्टा आर हो जाएगा। Now this is your work done by excess pressure, और इतना सरफेस एनर्जी इसका चेंज हो गया है। समझ गए? dW is equal to PI minus PO 4 pi r square delta R। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये तो भाई आपने कैलकुलेट कर दिया वर्क डन, या इतनी इसकी एनर्जी चेंज हो चुकी है। अब हम इस वर्क डन को किसी और तरीके से कैलकुलेट करेंगे, और ये जो तरीका होगा वो हमारे पास एक फॉर्मूला है कि सरफेस एनर्जी में कितना चेंज आया है dW is equal to T into dA। ये हमने डिराइव किया था, relation between surface energy and surface tension. वो इक्वेशन कुछ ऐसा था, T is equal to dW upon dA। तो यहीं से आपका जो सरफेस एनर्जी कितना इसके अंदर चेंज आया है सरफेस एनर्जी में, वो dW है, that dW is equal to T into dA। तो आप ये सरफेस एनर्जी में चेंज या फिर जो वर्क डन है वो इस तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हो। पर इसके लिए मुझे चाहिए चेंज इन एरिया। dA क्या है? Change in area. तो मैं पहले क्या करूंगा, कितना एरिया में चेंज हुआ है ये मैं पहले कैलकुलेट कर लेता हूं, फिर इस फॉर्मूला का यूज करेंगे। बस ये फॉर्मूला ध्यान में रहे, हमको कौन सा यूज करना है, TW is equal to D into dA। Change in area. तो एक्सपेंशन के पहले का एरिया देख लेते हैं और उस एरिया को हम A1 मान लेते हैं। A1 क्या होगा? 4 पाई are square होगा, स्फीयर है ना, इसका एरिया 4 पाई are square. मान लो आपने एक्सपैंड कर दिया तो फाइनल एरिया आपका क्या हो जाएगा बताओ? 4 पाई और आर के अंदर डेल्टा आर ऐड हो जाएगा, क्योंकि डेल्टा आर से आपका रेडियस इंक्रीज हो चुका है। इसको एक्सपैंड कर लेते हैं तो 4 pi a plus b whole square, तो r square plus 2r delta r plus delta r square. और हमने पहले ही बताया है कि आपका जो डेल्टा आर है वो बहुत छोटा है, बहुत छोटा है। डेल्टा आर स्क्वायर यहाँ पे तुम नेग्लेक्ट कर सकते हो। जैसे मान लो डेल्टा आर का वैल्यू 0.001 है, ये अपने आप में बहुत छोटा है। और अगर इसको तुम स्क्वायर कर दोगे तो भाई स्क्वायर करोगे तो फिर 0.000001 हो जाएगा। तो ये इतना छोटा हो गया है कि अब आप इसको नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं delta r is very small, delta r क्योंकि बहुत छोटा है, delta r is very small, तो इसीलिए डेल्टा आर स्क्वायर जो है उसको नेग्लेक्ट किया जा सकता है, जीरो माना जा सकता है। इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ पे। तो आपका इक्वेशन क्या बनेगा बताओ A2 का? A1 तो यहाँ पे आ चुका है आपके पास, A2 का इक्वेशन क्या बन जाएगा, 4 pi r square plus 2r delta r, right. इसको हमने हटा दिया, बहुत ही छोटा था। तो A2 का वैल्यू आ जाएगा, यहाँ पे अंदर मल्टीप्लाई कर दो, 4 pi r square plus 8 pi r delta r। Okay, now this is A2, this is A1। Change in area आपको यहाँ से मिल जाएगा, change in area dA will be equal to A2 minus A1। अब देखो A2 यहाँ पे 4 pi r square plus 8 pi r delta r, ये आ गया A2। A1 क्या है, 4 pi r square, 4 pi r square, 4 pi r square cancel out हो जाएगा। ये क्या कर दिया यार, एक सेकेंड ना, 8 <clears throat> pi r delta r। तो आपका चेंज इन एरिया कितना आया बताओ, 8 पाई आर डेल्टा आर, ये रहा आपका चेंज इन एरिया। ओके, अब हमको फॉर्मूला क्या यूज करना था बताओ, याद करो, dW is equal to T into dA। इतना सरफेस एनर्जी में चेंज आया है, या फिर आप बोलो इतना वर्क डन हुआ है। एक बार ऑलरेडी हम वर्क डन यहाँ पे कैलकुलेट कर चुके हैं इक्वेशन 1 में, दूसरे तरीके से कैलकुलेट करना है। सरफेस टेंशन का वैल्यू तो ठीक है T रहेगा, और dA का वैल्यू यहाँ से हमको मिल जाएगा 8 pi r delta r, 8 pi r delta r। Let this be equation 2। अब देखो इक्वेशन 1 भी वर्क डन का वैल्यू है, इक्वेशन 2 भी वर्क डन का ही इक्वेशन है, दोनों को आप इक्वेट कर दो। तो from 1 and 2 you can just simply write from 1 and 2 क्या आएगा बताओ। 1 क्या है, Pi minus PO 4 pi r square delta r, Pi minus PO 4 pi r square delta r, यही है। That is equal to equation 2 में क्या है, T into 8 pi r delta r. Okay, तो यहां से देखो डेल्टा आर और डेल्टा आर आपका एक कैंसिल आउट हो जाएगा, ये दिखाई दे रहा है ना आप लोगों को, हाँ ठीक है। और पाई और पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, 4 1 ज़ा 4 2 ज़ा, और एक आर भी चला जाएगा, तो बचेगा क्या बताओ, यहाँ पे बचा PI minus PO, और यहाँ पे 2R बच गया I guess, नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे सिर्फ आर बचा है और वहां पे 2 बचा है, 2 और T बचा हुआ है। सो फाइनली आपका जो एक्सेस प्रेशर है PI minus PO वो आ गया आपका 2T by R for a drop. Yes, that's it.
Excess pressure जो है वो रेडियस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ड्रॉप के, और सरफेस टेंशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब आपका ड्रॉप जितना बड़ा होगा उसके अंदर का एक्स्ट्रा प्रेशर उतना ही कम होगा। PI minus PO is inversely proportional to radius. जितना छोटा होगा ड्रॉप उतना ही ज्यादा प्रेशर वाला होगा वो। और ऑब्वियसली बात है कि सरफेस टेंशन ज्यादा होगा तो एक्सेस प्रेशर भी ज्यादा होगा। नाउ इसी को हम, ये जो इक्वेशन आपके पास आया है मैथमेटिकल इक्वेशन, इसी को हम बोलते हैं Laplace law of spherical membrane. Laplace law of spherical membrane ये फिलहाल ड्रॉप के लिए था। अब आप सेम काम जो है बबल के लिए भी कर सकते हो, ठीक है। अब बबल में फर्क क्या था आप लोगों को पता है कि बबल के केस में आपका दो फ्री सरफेस था, एक अंदर भी और एक बाहर भी। तो जैसे मैंने बताया था कि आपका बबल के केस में दो फ्री सरफेस है, तो आपको कुछ इस केस में करना नहीं है, बल्कि आपको जो चेंज इन एरिया आया है वो डबल हो जाएगा बस, बाकी सब तो वैसा का वैसा ही रहेगा। तो मैं यहाँ पे इसको फिलहाल हटा दे रहा हूँ और यहाँ पे हम बात करते हैं अब फिलहाल बबल की। तो अगर आपके पास बबल है तो बबल के लिए एक्सेस प्रेशर का क्या इक्वेशन होगा वो देखते हैं। तो बबल के केस में एक्चुअली दो फ्री सरफेस होता है, एक अंदर होता है ये वाला और ये बाहर भी होता है। तो यहाँ पे होगा क्या, आपका जो चेंज इन एरिया है बस वो डबल हो जाएगा। चेंज इन एरिया अगर डबल हो जाए तो डीए का वैल्यू क्या होगा, dA will be equal to 2 times 8 pi r delta r। Change in area double हो गया, बाकी सब कुछ वैसा ही है। देखो ये फॉर्मूला वैसा ही होगा, dW is equal to PI minus PO 4 pi r square delta r, equation 1। और उसके अलावा इक्वेशन 2 हमारा देखो क्या आया था, ये था ना इक्वेशन 2। लेकिन क्योंकि आपका चेंज इन एरिया जो है वो डबल हो चुका है तो आपका ये वर्क डन का जो फॉर्मूला है वो भी बदल जाएगा। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, इक्वेशन 1 तो ऐसा ही आएगा। अब जो वर्क डन का दूसरा फॉर्मूला हम यूज कर रहे थे T into DA, ये चेंज हो जाएगा क्योंकि DA देखो क्या आ चुका है, 16 हो चुका है ना, 16 पाई आर डेल्टा आर। तो अब T into DA में DA का वैल्यू आप डालोगे तो यहाँ पे 16 पाई आर डेल्टा आर आ जाएगा और आपका इक्वेशन 2 बदल चुका है। बबल के केस में ये इक्वेशन था, सॉरी ड्रॉप के केस में वो इक्वेशन था, बबल के केस में बस सीधा डबल हो जाएगा क्योंकि दो फ्री सरफेस है, अंदर भी एरिया चेंज हो रहा है, बाहर भी एरिया चेंज हो रहा है, चेंज इन एरिया सीधा डबल हो जाएगा बस। बाकी क्या है, बाकी तो आपको इक्वेट करना है, जैसे आपने ड्रॉप के केस में किया था वैसे इस केस में भी करना है। तो from equation 1 and 2, from 1 and 2। क्या होगा बताओ, दोनों dW का फॉर्मूला है। तो PI minus PO 4 pi r square delta r will be equal to equation 2 देखो, T into 16 pi r delta r। तो वैसे यहाँ पे delta r delta r cancel, r और r cancel, 4 1 ज़ा 4, 4 4 ज़ा 16। तो यहाँ पे इस केस में PI minus PO का जो वैल्यू है ये 4T आ गया ना, यहाँ पे 4T by are आ जाएगा, डबल हो जाएगा। एक्सेस प्रेशर जो है इस केस में डबल हो जाएगा, समझ गए। तो ये बबल के लिए फॉर्मूला है। यहाँ पे भी देखो एक्सेस प्रेशर सरफेस टेंशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और बबल के रेडियस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इनवर्सली प्रोपोर्शनल। लेकिन एक्सेस प्रेशर इसमें डबल आ रहा है बबल के केस में ड्रॉप के कंपैरिजन में, समझ गए। ये बबल का है और ये ड्रॉप का है। बात अपनी बची है कैविटी की। कैविटी के केस में क्या होगा बताओ। अगर मान लो एक लिक्विड का सरफेस है या लिक्विड हमारे पास है और उसके अंदर एक कैविटी फंसा हुआ है, तो देखो कैविटी में भी एक ही फ्री सरफेस होता है। तो अगर मैं अंदर का प्रेशर PI बाहर का प्रेशर PO, PI PO से बड़ा होगा, इस केस में PI minus PO जो होगा वो 2T by R ही होगा, क्योंकि बबल की तरह इसमें भी एक ही फ्री सरफेस है, समझे। तो कैविटी के केस में this is for cavity, तो आपको कैविटी के केस में 2T by R use करना है क्योंकि एक ही फ्री सरफेस होता है। बबल के केस में 2T by R use करना है, सॉरी ड्रॉप के केस में 2T by R use करना है, अगेन एक ही फ्री सरफेस। लेकिन बबल के केस में आपको 4T by R use करना है। ये डिफरेंस इसलिए आ रहा है क्योंकि बबल में दो फ्री सरफेसेस होते हैं। So this was all about the excess pressure inside a liquid, excess pressure inside a bubble, inside a drop and inside a cavity. ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.